नमस्कार दोस्तों, वैसे तो हम लोग पेनी स्टॉक पे ज़्यादा फोकस करते हैं, लेकिन पेनी स्टॉक कहीं ना कहीं बहुत सारे ऐसे स्टॉक है जो अभी थोड़ा सा मार्केट के साथ मोमेंटम नहीं कर रहे। मार्केट के साथ मोमेंटम नहीं कर रहे हैं मतलब कि मार्केट थोड़ा सा डाउन ट्रेंड में है तो पेनी स्टॉक में भी मोमेंटम नहीं हो रहा है, इसलिए उसको थोड़ा सा हम लोग फोकस बाद में करेंगे क्योंकि हमारे पोर्टफोलियो में अभी भी पड़ा हुआ है और हम लोग जिस स्ट्रैटेजी से बाई करते हैं उसी स्ट्रैटेजी से हम लोग बाई करके रखे हुए हैं। जिस दिन मार्केट का सेंटिमेंट्स थोड़ा सा पॉजिटिव होता है, यूक्रेन और रसिया वाला भी मैटर धीरे धीरे शांत होगा, मार्केट ऑटोमेटिक ऊपर जाने लगेगा और जितने भी हम लोग पेनी स्टॉक बाई करके रखे हुए हैं, अगर हमारे पोर्टफोलियो में वो लोअर सर्किट में तो अपर सर्किट भी लगना चालू हो जाएगा। लेकिन आपको अपने स्टॉक के ऊपर, आपने जिस कंपनी को बाई करके रखे हुए हैं उसके ऊपर विश्वास होगा तो आज नहीं तो कल उसे ऊपर भागना ही भागना है। सो दोस्तों, आज हम लोग चार कंपनी देखने वाले हैं और चारों कंपनियां कम से कम आज के डेट में दस परसेंट से ज़्यादा भागी हुई हैं। अब इस वीडियो को बनाने का मतलब क्या है, यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। सो फ्रेंड्स, कोई भी कंपनी अगर दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह, यहाँ तक कि बीस बीस परसेंट अगर एक दिन में भागती है तो हो सकता है वो अगले दिन भी हमें या तो अपर सर्किट दे जाए या कुछ इतने पॉइंट दे जाए कि हमें इंट्राडे में एक बहुत बढ़िया प्रॉफिट मिल जाए। सो दोस्तों, चारों कंपनियों को इसीलिए मैं रेकमेंड कर रहा हूँ कि आज ये लोग दस परसेंट से ज़्यादा के ज़्यादा भागे हुए हैं। और ये जो आपके सामने जो कंपनी का नाम दिख रहा है फ्रेंड्स, इस कंपनी को मैंने बहुत पहले रेकमेंड भी किया हुआ था और वहाँ पर मैंने थंबनेल में लिखा हुआ था कि रिलायंस का छोटा भाई। जी हाँ दोस्तों, रिलायंस का छोटा भाई इसलिए हमने बताया था क्योंकि इसका जो Q3 result आया था फ्रेंड्स, ये Q3 बहुत ही खतरनाक आया था और उसके बाद से जिस दिन वीडियो बनाया था मात्र आप देखेंगे तीन चार दिन नीचे भी गिरा हुआ, लेकिन बहुत ज़्यादा नीचे न गिर के आज एक दिन में दस परसेंट, हालांकि ये बारह तेरह परसेंट ऊपर भागा था, लेकिन उसके बाद से लास्ट में थोड़ा सा जब मार्केट नीचे की साइड में आया तो उस उस टाइम पर ये भी आया, लेकिन फिर भी दस परसेंट पर क्लोजिंग दिया हुआ है इसने। तो इस कंपनी को हम लोग रखेंगे रडार पर कल के लिए। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन नहीं किए तो सबसे पहले ज्वाइन जरूर कीजिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल करके रखा हुआ है, क्योंकि यहाँ पर मैं अपने लाइव कॉल्स देता हूँ। यहाँ पर भी आपको बहुत सारे फ्री ऑफ कॉस्ट में intraday, short term, long term, Nifty, bank Nifty, ये सारे कॉल्स आपको मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग जिस कंपनी की बात कर रहे हैं, आखिर वो कंपनी करती क्या है। तो दोस्तों, अगर हम लोग इस कंपनी की बात करें तो ये कंपनी लुब्रिकेंट्स, उसके बाद से process oil, transformer oil, grease, इस तरह का ये कंपनी मैन्युफैक्चर करती है और इसका नाम आपके सामने गल्फ पेट्रो। और फिलहाल अगर आप इस कंपनी को एनालाइज करेंगे पूरा, तो चलिए इस कंपनी को थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर जब हम लोग कंपनी को देखने जा रहे हैं तो हमें ऐसा दिख रहा है यहाँ पर, माफ़ कीजिएगा दोस्तों, गांव में आया हूँ तो यहाँ पर कुत्ते की भी भौंकने की भी आवाज़ आ सकती है, तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। यहाँ पर देखिएगा मार्केट कैप करोड़। और अगर हम बात करें इस कंपनी में डेट, तो डेट 48 करोड़ का है, लेकिन अगर हम रिजर्व की बात करें तो 210 करोड़ का इस कंपनी के पास रिजर्व है, मतलब बिल्कुल डेप्ट फ्री कंपनी है। डेप्ट फ्री के अलावा अगर हम इस कंपनी को वैल्यूएट करने की कोशिश करें तो देखिएगा बुक वैल्यू 46 और इसका करंट प्राइस कितना चल रहा है 54.6। तो दोस्तों ये देख लीजिएगा कि ये अपनी बुक वैल्यू से अभी जस्ट ऊपर निकला हुआ है, ठीक है। तो अगर ये अपनी बुक वैल्यू से एक गुना भी ऊपर भाग जाता है तो हो सकता है हमें एक बहुत ही बढ़िया प्रॉफिट दे करके जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले इस कंपनी को एक बार जरूर देखिएगा। प्रमोटर होल्डिंग के स्टेक की बात करें तो बहुत ही खतरनाक है। आइए हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर इस कंपनी का एक बार टारगेट देख लेंगे। तो अगर हम लोग इस कंपनी के टारगेट की बात करें तो जो यहाँ पर मैं जिस तरह से वन डे का चार्ट पैटर्न है और वन डे के चार्ट पैटर्न में हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि इसका ये जो ब्रेकआउट वाला पार्ट दिख रहा है ना, ये ये जो ब्रेकआउट वाला पार्ट दिख रहा है, मतलब इस तरह से मैंने एक ट्रायंगल लगाया हुआ है और ट्रायंगल लगाने के बाद से जिस जैसे ही ये यहाँ पर एक ब्रेकआउट करेगा तो सबसे पहला जो इसका टारगेट हम लोग बात करेंगे तो 70 से 75 रुपया सबसे पहला टारगेट। लेकिन अगर इस कंपनी का बुक वैल्यू मतलब अराउंड 50 के पास है, एक बार देख लेते हैं दोबारा, बुक वैल्यू कितना 46 के पास है, तो 46 के पास से अगर ये एक गुना भी भागता है तो हमें अराउंड 100 के पास ये दे सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में दे सकता है। अगर हम बात करें इंट्राडे या स्विंग ट्रेड के लिए तो हफ्ते हफ्ते भर के अंदर ही हमें कम से कम पाँच सात परसेंट दस परसेंट का प्रॉफिट दे करके निकल निकल जाएगा। फ्रेंड्स इस कंपनी को दूसरा रीज़न ये है कि इसका क्वार्टर रिजल्ट एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा, क्योंकि अगर आप मुझे फॉलो करते हैं तो आपको पूरा अच्छी तरह से पता होगा कि किस तरह से क्वार्टर रिजल्ट चेक किया जाता है। क्वार्टर रिजल्ट इसका बहुत ही तगड़ा है। आइए अब हम अपनी नेक्स्ट कंपनी के ऊपर बढ़ते हैं और नेक्स्ट कंपनी पर जाने से पहले फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो एक बार लाइक जरूर कीजिएगा। आइए अब हम जिस कंपनी की बात कर रहे हैं, ये कंपनी हमें एक दिन में कम से कम दोस्तों 70 परसेंट का मोमेंटम दिया है। अब कोई भी कंपनी जब एक दिन में 70 परसेंट का मोमेंटम दे रही है तो ऐसे नहीं देगी, इसमें कोई ना कोई ऐसा रीज़न ज़रूर होगा। हो सकता है एफ आईज घुसे हो, हो सकता है डी आईज घुसे हो, कोई ना कोई इंस्टीट्यूशनल प्लेयर इस कंपनी को एक दिन में 70 परसेंट ऊपर की साइड में लेकर के गया है। अब जब 70 परसेंट के मोमेंटम भगा है एक दिन में, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर भी बहुत तगड़ी, बहुत तेज़ी से घुसे होंगे। अगर यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर घुसते हैं तो कल कल ओपनिंग या तो गैप अप ओपन हो जाए, गैप अप ओपन हो करके भी अगर दो सौ छप्पन रुपया इसका प्राइस है। तो अगर हम इसमें इंट्राडे करने जाएं तो इंट्राडे इसमें किस तरह से कर सकते हैं हम लोग, इंट्राडे बिल्कुल कैश में कर सकते हैं। इसमें मेरे ख्याल से मार्जिन नहीं मिलेगा, एक बार देख लीजिएगा अपने ब्रोकरेज फॉर्म में कि वो मार्जिन दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं इस पर। लेकिन अगर हम इसमें कैश की बात करें तो कैश में हमें पाँच से सात पॉइंट आराम से मॉर्निंग ओपन होते ही दे जाएगा। इसलिए चार स्टॉक लेकर के आया हूँ, चारों को आपको अपने वॉच लिस्ट में डालना है और नौ बज कर के सात आठ मिनट पर आपको पता चल जाएगा कि कौन सा स्टॉक भागने वाला है। अगर दो स्टॉक भी गैप अप में ओपन होते हैं उसको रडार पर रखिए और वहां पर एक अच्छा खासा प्रॉफिट आपको मिल जाएगा। इस कंपनी का नाम है सलसार दोस्तों, और सलसार की बात करें तो ये कंपनी करती क्या है। सो सबसे पहले ये इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग मतलब आ, ये जो फास्ट ग्रोइंग स्टील होती है ना, इसके पहले भी मैंने इसका वीडियो बनाया हुआ है, ध्यान दीजिएगा। फास्ट ग्रोइंग स्टील जो होती है उसका ये काम करती है फ्रेंड्स। और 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 दूसरा एक चीज़ एक चीज़ अच्छा, जो टावर्स होते हैं, अब टावर कौन से, जितने भी टेलीकॉम कंपनियों के टावर्स होते हैं उनका ये मैन्युफैक्चरिंग करती है और उसके बाद से providing service across telecom, telecom में सर्विस प्रोवाइड करती है। एनर्जी एंड रेलवे सेक्टर को भी ये अपनी सर्विस प्रोवाइड करती है। तो टेलीकॉम पहला इसका काम हो गया। दूसरा अगर हम बात करें तो एनर्जी क्षेत्र में जितने भी स्टील या मेटल जो भी लगाए जाते हैं, दूसरा ये हो गया, उनको प्रोवाइड करती है। और तीसरा रेलवे सेक्टर को भी ये जो है fast growing steel structure manufacturing ये प्रोवाइड करती है। सो दोस्तों इस कंपनी का हमें समझ में आ गया एक बार फंडामेंटल। और अगर हम इस कंपनी की बात करें तो मैं अभी इंट्राडे का चार्ट है दोस्तों, मैं आपको लेकर के आऊँगा वन डे के चार्ट के ऊपर। और वन डे के चार्ट के ऊपर अगर हम लोग यहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस करने की कोशिश करें, जी हाँ दोस्तों, टेक्निकल एनालिसिस की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो मैंने अपने स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर जो स्क्रीन दिख रहा है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा हंड्रेड ई एम ए लगा हुआ है। हंड्रेड ई एम ए की बात करें तो जिस दिन से ये कंपनी हंड्रेड ई एम ए के ऊपर निकली, कंटिन्यूअस ऊपर की साइड में चलती चली गई। उसके बाद से दोस्तों मार्केट में कहीं ना कहीं गिरावट आया। गिरावट आने के बाद से ये अभी तक हंड्रेड ई एम ए को ब्रेक नहीं किया, लेकिन फाइनली आज इसने ब्रेक करके ऊपर निकल गया है। तो क्या ये फिर से इसी तरह का मोमेंटम आगे आने वाले दिनों में देगा कि नहीं देगा, इसके ऊपर थोड़ा सा देखेंगे। और आगे देखने से पहले आपको एक बार इसमें वॉल्यूम देखना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप देखेंगे कि जिस तरह से यहाँ पर वॉल्यूम बना था, वॉल्यूम के बाद से किस तरह से प्राइस में मोमेंटम हुआ, बहुत तेजी से इसने बहुत ज़्यादा मल्टीपल रिटर्न दिया। वहीं आप देखिए इस गिरावट के बाद से एक अच्छा खासा इसमें वॉल्यूम बना हुआ है। तो यहाँ तक तो हम लोगों ने समझ लिया टेक्निकल एनालिसिस किस तरह से किया जाता है।
अब यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग एक ट्रेंड लाइन लगा करके देखने की कोशिश करते हैं। सो फ्रेंड्स, जो लोग बिगनर हैं, ट्रेंड लाइन किस तरह से लगाया जाता है वहाँ पर थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिए। चलिए, यहाँ पर हमने एक ट्रेंड लाइन लगाया और ट्रेंड लाइन लगाने के बाद से हमने देखा कि जब तक ये स्टॉक इस ट्रेंड लाइन के नीचे था तब तक इसमें ये लोअर लो के फॉर्मेशन था, लेकिन अब कहीं ना कहीं इसमें ट्रेंड देखिएगा ये एक हाई था और इस हाई को आज की डेट में इसने ब्रेक किया हुआ है। कल के दिन अगर ये सस्टेन कर जाता है तो हमें आगे आने वाले दिनों में एक अच्छा खासा इसमें प्रॉफिट भी मिल सकता है। और अराउंड हम लोग अगर देखें, मोटा मोटी देखें तो 350 के ऊपर, लेकिन जो सबसे पहला टारगेट होगा 350 को ही रखेंगे। और अभी अभी फिलहाल प्राइस चल रहा है दो सौ छप्पन, लेकिन अगर हम इंट्राडे के ट्रेडर हैं तो तीन चार पॉइंट, पाँच पॉइंट, छः पॉइंट जो भी मिलता है प्रॉफिट लेकर के बाहर हो जाना है। अगर हम स्विंग ट्रेड की बात करें तो स्विंग ट्रेड में अगर ये स्टॉक दोस्तों कल के दिन अप ट्रेंड में रह जाता है, मतलब कल के दिन पॉजिटिव में रह जाता है, तो आगे आने वाले दिनों में भी एक अच्छा खासा मोमेंटम दे सकता है। तो इस कंपनी का नाम आपके सामने यहाँ पर दिख रहा है सालसार, एक बार इस कंपनी को भी फोकस करिएगा। आइए फ्रेंड्स, अब हम अपनी नेक्स्ट कंपनी और नेक्स्ट कंपनी होटल के होटल वाली सेक्टर की कंपनी है और इसका नाम है चलेट। जी हाँ दोस्तों, अगर हम चलेट की बात करें तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है और इस कंपनी की बात करें तो कहीं ना कहीं ये अब मारने वाला है ब्रेकआउट। और अगर ये ब्रेकआउट मारता है फ्रेंड्स, ब्रेकआउट का ब्रेकआउट का लेवल है 288। फिलहाल इसका प्राइस आज के डेट में ब्रेकआउट मारा था, लेकिन आपको पता होगा कि अगर आप share market ज़्यादा दिनों से फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा दोस्तों, कोई भी स्टॉक जब इस प्राइस पर आता है तो प्राइस पर आने के बाद से यहाँ पर कुछ ना कुछ क्या होता है, सप्लाई जोन बनती है। सप्लाई जोन में अब मान लीजिए जिन लोगों ने गलती से यहाँ पर बाई करके रखे होंगे, यहाँ पर वो लोग जैसे ही उनका बाइंग लेवल भी मिलेगा सेल कर देंगे। सेल करने के बाद से धीरे धीरे वो प्राइस में थोड़ा बहुत करेक्शन हो सकती है, लेकिन करेक्शन होने के बाद से एक दिन ऐसा आएगा कि जब आपको यहाँ पर साइडवेज हो जाएगा और साइडवेज होने के बाद से जिस दिन इस प्राइस को ब्रेक किया तो एक बहुत तगड़ा रिजल्ट दे सकता है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि इस स्टॉक में उसी तरह से पैटर्न बने। अगर इस तरह से पैटर्न नहीं बनता है, कल के दिन गैप अप ओपन होता है ये, तो गैप अप ओपन होने की दिशा में ऑलरेडी इस लेवल को ब्रेक कर देगा। और जिस दिन ये लेवल 288 वाला ब्रेक हुआ दोस्तों, तो आप विश्वास मान करके चलिए कि आपको कम से कम तीन साढ़े तीन सौ का टारगेट ये कंपनी दिखा सकती है, जिस तरह से इसमें वॉल्यूम आज के डेट में बहुत तेजी से बना हुआ है। तो इस कंपनी को भी अपने रडार पर रखिएगा। मात्र चार स्टॉक ही बता रहा हूं और चार स्टॉक को वॉच लिस्ट में रखना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है दोस्तों, उसको ट्रैक करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है अगर हम वाकई में इस share market से पैसा कमाना चाहते हैं तो। तो दोस्तों अगर आप, अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर आप लाइक करते हैं तभी मैं मोटिवेट होकर के आपके लिए एक से एक वीडियो लेकर के आता हूं। प्लीज़ दोस्तों एक बार लाइक कीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आइए फ्रेंड्स, अब हम अपनी नेक्स्ट और लास्ट कंपनी के ऊपर चलेंगे।
और इस कंपनी का नाम दोस्तों थोड़ा सा आपको अजीब लगेगा, लेकिन अच्छी कंपनी है, इसको थोड़ा सा फोकस करिएगा। फेडरल मोगल जियोटेच के नाम के जियो या जियोटेच के नाम से ये कंपनी है। और अगर आप शॉर्ट में इस कंपनी को सर्च करेंगे तो F M Geo E T Z D करके इस कंपनी का नाम है। अब फ्रेंड्स ये कंपनी करती क्या है, थोड़ा सा इसको समझ लीजिए। मान लीजिए आपके पास टू व्हीलर होगा, थ्री व्हीलर होगा, फोर व्हीलर होगा, तो उसमें रिंग्स पड़ते हैं, पिस्टन बन पड़ते हैं। ये कंपनी रिंग्स और पिस्टन इंडिया में नहीं बल्कि ऑल ओवर वर्ल्ड में सप्लाई करती है रिंग और पिस्टन। लेकिन दोस्तों इस कंपनी को मैं बहुत दिनों से ट्रैक करता हूं और इस कंपनी में आप विश्वास मानिए कि जब यहाँ से मोमेंटम, नीचे से मोमेंटम हुआ था, उस टाइम से हम लोगों ने होल्ड किया हुआ था, लेकिन लंबा होल्ड किया हम लोग, एक बहुत अच्छा प्रॉफिट भी दिया हुआ है ये कंपनी हम लोगों को। अगर आप मेरे वीआईपी मेंबर अगर आप मेरे वीआईपी मेंबर में होंगे दोस्तों तो आपको पक्का इस कंपनी के बारे में मालूम होगा। अगर आप मेरे वीआईपी मेंबर हैं, अगर आप टेलीग्राम से जुड़े हुए हैं और आपने इस कंपनी के बारे में जानते होंगे जब मैंने बताया था, तो एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा यस सर, आप मतलब हम लोग जानते हैं इस कंपनी को। अब दोस्तों इसमें करेक्शन बहुत दिनों से, जब एक प्रॉफिट देता है कोई भी कंपनी तो करेक्शन भी आता है। फिलहाल करेक्शन बहुत दिनों से चल रहा था और आज अकेले इस कंपनी ने कम से कम साढ़े आठ मतलब नौ परसेंट तक का गया था इसमें मोमेंटम, और कहीं ना कहीं थोड़ा सा ये फिर से नीचे आया है। लेकिन अगर हम इस कंपनी को यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन लगा के रख लें और जिस दिन मतलब ऑलमोस्ट अब इस ट्रेंड लाइन को ऊपर ये भी ब्रेकआउट करने वाला है, तो ये इस कंपनी को भी हम लोग ब्रेकआउट मार करके चल सकते हैं। और ब्रेकआउट इसलिए मानेंगे क्योंकि देखिए ब्रेकआउट तो हो सकता है आपको मतलब अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो यहाँ पर भी एक अच्छा खासा मोमेंटम हुआ था, तो इसे हम लोगों ने क्यों नहीं ब्रेकआउट माना। यहाँ पर भी देखें तो यहाँ पर भी एक ग्रीन मतलब अच्छा खासा मोमेंटम ऊपर भी गया था, लेकिन इसे भी हम लोगों ने नहीं माना ब्रेकआउट। क्यों नहीं माना? क्योंकि यहाँ पर कोई अच्छी वॉल्यूम नहीं बनी हुई थी। अब इस आज जो साढ़े आठ परसेंट का मोमेंटम हुआ है, इसमें एक अच्छा खासा यहाँ पर वॉल्यूम भी देखने के लिए मिला है। तो अगर इस वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हुआ है तो कहीं ना कहीं इस कंपनी में अब आगे आने वाले दिनों में ऊपर जाने के चांसेस हो सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आप थोड़ा सा इस कंपनी को ध्यान से एक रेजिस्टेंस लगाओगे तो आपको एक रेजिस्टेंस भी दिखेगा। तो सबसे पहले आपको एक रेजिस्टेंस यहाँ पर लगाना ही लगाना है, मतलब रेजिस्टेंस का प्राइस है 254 और 254 जिस दिन ब्रेक करेगा तो आपको ये कंपनी बहुत ईजी वे में थ्री हंड्रेड फोर्टी टू का टारगेट दे करके जा सकता है। सो फ्रेंड्स कैसी लगी ये चारों स्टॉक, और अगर आपको अच्छा लगे प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आप ये मत आ, मतलब आप ये मत बोलिए कि मैं अभी पेनी स्टॉक को क्यों नहीं बना रहा, क्यों? रीज़न ये है कि कहीं ना कहीं मार्केट अभी डाउन ट्रेंड में है और आप सबको पता है कि पेनी स्टॉक जो एकदम मतलब मरे हुए स्टॉक होते हैं ना, वो भी जिंदा हो जाते हैं जब मार्केट में मोमेंटम ऊपर की साइड में जाता है। लेकिन हम लोग जिस पेनी कंपनियों को देखते हैं उसका फंडामेंटल तो बहुत ही तगड़ा होता है, अब जब मार्केट नीचे जा रहा है तो उनका भी ट्रेंड कहीं ना कहीं निगेटिव है, ठीक है। तो आपके पास अगर फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनियां हैं पेनी स्टॉक के, आपको डरने की जरूरत नहीं है, आज नहीं तो कल आपको प्रॉफिट जरूर देगा। तो दोस्तों इसी के साथ लेता हूं विदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट multibagger stocks के साथ। जय हिंद फ्रेंड्स।